सौ सुनार की एक लुहार की। जी हाँ, देवी अहिल्या ने एक ऐसा मारा जो कि गुन्नू जी के सैकड़ों थप्पड़ों पर, मुक्कों पर, लातों पर भारी पड़ गया। एक थप्पड़ ऐसा कान पर बजाया कि बेचारे गुन्नू जी की सीटी बीटी गुम हो गई और कान में एक ही आवाज़ बस बज रही थी। बेचारा होश गवा बैठा था लगभग अपने। जी हाँ, देखिए देवी अहिल्या आती है और अपने खास जो विश्वास पात्र है, जो कुंभेर गया था, उस सैनिक को पीटता हुआ देखती है, बल्कि यूं कहें कि मारने ही वाले थे गुन्नू जी। देवी अहिल्या तलवार से रोक लेती है उन्हें कि इसे क्यों मार रहे हो। अब वो बताता है गुन्नू जी कि मैं तो इसे इसलिए मार रहा हूँ क्योंकि बहुत ही ढीठ है, ये एक जासूस है दुश्मनों का, और मैं इसे सच उगलवाना चाहता हूँ। और जिस तरीके से घोड़े को काबू में करने के लिए ताकत इस्तेमाल करनी पड़ती है, लगाम खींचनी पड़ती है, बस रानी साहिबा थोड़ा सा वक्त और दे दीजिए मुझे इसके साथ में, मैं इसे सच बाहर निकलवा ही लूँगा। वो फिर उसे मारने लगते हैं। तभी देवी अहिल्या गुन्नू जी को रोकती है और एक बजाती है कान के नीचे, गुन्नू जी जाके गिरते हैं एक तरफ और काफ़ी देर लगती है उन्हें, मशक्क़त के बाद वो सीधे खड़े हो पाते हैं और कुछ सुनने लायक हो पाते हैं। फिर देवी अहिल्या गुन्नू जी से कहती है कि आप ना तो किसी रिश्ते के लायक हैं और ना ही किसी पद के, तभी आपसे पद छीन लिए गए थे और अब रिश्ता अच्छी शर्म आती है आपको किसी रिश्ते से संबोधित करते हुए। और तभी तुकोजी बोलते हैं कि इस सैनिक को खोल दीजिए, ये हमारा ही है और जो यहाँ खड़ा है पहले से गुन्नू जी के साथ था, ये दुश्मन है, इसे पकड़ लीजिए, गिरफ्तार कर लीजिए। अब बेचारे गुन्नू जी भी गिरफ्तार हो चुके हैं और उनके साथी भी। और करारा, वो कहते हैं करारा जवाब मिलेगा, बिल्कुल करारा तमाचा लगाया है देवी अहिल्या ने गुन्नू जी की गाल पर। और इस थप्पड़ से ही अंदाज़ा हो गया है गुन्नू जी को कि कितनी बड़ी सज़ा उनको मिलने वाली है। रूह कांप जाएगी अब गुन्नू जी की बेचारे की, क्या होगा और द्वारका बाई साहेब का क्या होगा जब देखेगी पिटते घसीटते रोते बिलखते बेचारे जावेई गुन्नू जी को।